Hello people, Be Serve Dependent में आप सभी लोगों का स्वागत है मेरा नाम है दिक्षा शर्बा and मैं आपके पास daily basis पर job updates लाती हूँ चाहे वो work from home या work from office so big companies की जितनी भी updates होती है सबसे पहले मैं आपके पास ले आती हूँ so अगर आप channel पर new है तो आप जल्दी से चानल को करें दिजे सब्सक्राइब and bell icon भी दबा दिजे so that आने वाली सारी notifications आपके पास पहले आजाए and आप जल्दी से stop के लिए apply कर पाए so job के साथ साथ हम internships भी लाते हैं part time freelance work भी लाते हैं so people मैंने आपसे promise किया था कि मैं अपने चैनल पर एक skill development course जरूर लाओंगी यानि कि इन वीडियो को देखने के पास जो अभी आप देख रहे है and आने वाले time में आप देखेंगे आप अपने आप में change feel करेंगे इस बात की मेरी guarantee है because A से लेके Z तक हम हर एक चीज़ कवर करने वाले है क्योंकि मैंने यही देखा है कि main चीज़ जो होती है interview क्योंकि हम लोग क्या है हम लोग technical exam है और सब clear कर लेते है but the thing is जब बात आती है HR से बात करने की कि कैसे बात की जाती है या फिर किस type से बात करना होता है present करना होता है resume में बनाना होता है अपनी profiles maintain करके रखनी होती है वो सबसे जादा important है और यह जो gap आ रहा है यही मतलब आपको इस point से उस point तक नहीं पहुचा आ रहा है इसलिए मैं आपके पास ऐसे series wise video लाने वाली हूँ यानि कि आज की एक video और कल भी आपको मिलेगी पर समय मिलेगी इस टाइब की वीडियो आपको हफ्ते में एक दो दिन मिलती रहेगी आप अपने skills polish कर पाए यह जो gap है वो maintain हो जाए क्योंकि यह बहुत ज्यादा important है and people एक बात की guarantee है अगर skills आपने सीख लिए न तो job के पीछे आप नहीं भागने वाले है job आपके पीछे भागेंगी इस बात की guarantee है so people आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है क्योंकि job के लिए मत भागे अपने skills develop कीजिए and एक बार आपके अंदर वो skills आ गए न जो हम करने वाले इस वीडियो में इस वीडियो को आप कोई भी name से बोल सकते है personality development, interview skills आप खुद में change महसूस करेंगे from the day one क्योंकि day one में ही आप एक तरीके से अपना पूरा schedule बनाने वाले है ये वीडियो एक change होने वाली है for all the people जो job तून रहे हैं तो people पहले तो आप ये सोचिए कि आप best है बस अपने हाँ में ये सोचिए आप best है और आप एक change हाते हैं बस ये thinking अपने पास रखिए ओके people, so अब हम वीडियो को start करते हैं देखते हैं कि क्या क्या content हम cover करने वाले है so people मैंने इस diary में बहुत अच्छे तरीके से notes बनाए है even मैं इसमें add-on करती रहूँगी ताकि मैं कोई भी चीज भूलना पाऊ और आप तक सारी information share कर पाऊ so ये बहुत जादे important है कि हम ये एक lesson भी करता है हमें कि हमें अगर कोई चीज चाहिए तो उसके बारे में लिखे तो आपको भी रट्मेंट करूंगी if you want something तो एक तरीके से ना उसे लिखे that ये मेरा target है and ये ये बुझी काम करना है तो ये चीज भी आप as a tip ले सकते हैं तो अब हम cover करने वाले कि क्या का content हम अभी इस video series में cover करने वाले है and आप अपने में change कैसे लाएं ये सारी चीजे यही पर cover होने वाली है तो ये जो मैंने topics लिखे हैं यहापर ये change हो सकते हैं मतलब कि मैं और बढ़ा सकती हूँ इने कम तो नहीं कर सकते हैं इन्वारोमेंट में बहुत चेंजे साते रहते हैं तो जैसे जैसे चेंजे साते रहेंगे हम चेंज लाएंगे तो अभी मैंने कुछ टॉपिक सोच के लिखे हैं जिनके अंडर में बहुत सारे topics add-on करूंगी तो यहाँ पर देखे नमबर वन जो आपका important step है वो है grooming का तो grooming आपको हम बिल्कुल अच्छे से बताएंगे कैसे आपको interview ready रहना है because देखे अगर आप virtual भी कही पर job कर रहें आप work from home कर रहें तो आपका video interview होता है तो किस तरीके से आपको present करना है अपने आपको कैसे expressions होते है body justice होते है कैसे सब कुछ होता है सब कुछ मैं A to Z बताने वाली हूँ हर एक चीज की अलग video हाईगी so that आपको हर एक चीज में help मिले ओके पीपर तो यह topic हम cover करने वाले है second thing is how to talk, how to present कि कैसे आपको interviewer से बात करनी है और अपने आपको किस तरीके से demonstrate करना है उनके सामने सारे tactics जो होते है कुछ questions जो जब हमें पूछते हैं like HR की do you have any question तो इसमें आपको question ज़रूर करना है और इसके बारे में हम सब चीज discuss करेंगे so being a MBA in HR and marketing मैं आपको हर एक tactics बताऊंगी कि HR आप से क्या पूछेगा और आपको किस तरीके से answer देना है and if you don't know an answer about that question और किस तरीके से उसे मना करना है ये सारी चीज़े हम अच्छे से cover करेंगे okay people so second point cover है third is resume preparation which is a very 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 important thing main चीज़ क्या होती है resume में हम unnecessary इसलिए चीज़े बहुत डाल जेते हैं या फिर बिल्कुली empty छो जेते हैं तो वो जो gap है वो भी हम complete करेंगे मैं आपको properly resume बना के दिखाने वाली हो कि क्या क्या important चीज़े होती है as a fresher भी और as a experience भी दोनों को साथ मिलेके चलेंगे because resume में क्या होता है क्योंकि आप देखें बहुत सारे ऐसी companies होती है जो short listing का जो criteria होता है वो पहले आपका रखती है resume तो जो आपका resume में होता है वो बहुती जादा बड़ा role play करता है किसी भी company में selection के लिए देखें इंटर्व्यू तो बात में होगा ना पहले तो आपका resume में जाए तो आपने ये सुना होगा कि first impression is the last impression तो basically ये interview में बिल्कुल follow किया जाता है तो इस चीज़ को भी आप note कीजेगा और हम अच्छे से बताएंगे आपको कैसे कैसे आपको prepare करना है क्या चीज़े आप addon कर सकते हैं hobbies में क्या addon करना चाहिए as per the job requirement सारी job के requirement के अलग-अलग resume मैं आपको हर चीज detail में बताऊंगी आप बस वीडियो में tune रहिएगा अभी आपका ये briefing session होने वाला है कि हम आगे-ागे क्या-क्या cover करने वाले है day 1, day 2, day 3 इस तरीके से हम हर चीज कवर करने वाले है okay people so ये चीज है then आपका second जो important चीज आती है यहाँ पर resume के साथ वो है LinkedIn की profile कैसे setup की जाए LinkedIn बहुत जादा important है आप सभी चानते है LinkedIn क्या है अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ so अगर हम असान भाषा में इसको बताए कि LinkedIn क्या है तो LinkedIn आपका एक तरीके से resume है properly एक website वे में website भी और app के वे में भी इसमें आप हर चीज आड़ कर सकते हैं कि आपने कहां से schooling की है आपने कहां से अपना college कंप्लीट किया है क्या-क्या intentions आपने की है क्या आपकी hobbies है क्या आपके interest है क्या चीज़े आपको extra आती है या फिर आपके experiences क्या-क्या रहे है आपका name, आपकी basic information हर एक चीज उस LinkedIn profile पर रहती है तो इसको professionally कैसे maintain करना है कैसे connections रखने है किन-किन logo को follow करना होता है so that आपके connections अच्छे रहे किन HR को आपको directly कैसे सर्च करना होता है तो ये सारे चीज़े मैं आपको अपने end से बताने वाली हूँ properly LinkedIn profile setup करके तो आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है हर चीज यहां पर cover होगी LinkedIn बहुत important है क्योंकि वहां से भी job offers बहुत आते क्योंकि एक तरीके से वह आपका live resume में है वहां पर directly आपको offer आते आप for example कोई भी company ले लिजे कि आपको किसी company से आया for example flip card ले लेते है flip card से आया कि hi I wanted to know more about you can we have a conversation तो ऐसे HR होते directly आपको तो एक तरीके से आपको एक medium मिल गया है directly HR से connect होने का तो इसी लिए LinkedIn बहुत जादा important है इसके importance भी हम cover करेंगे separate separate videos में तो अभी मैं आपको overview दे रही हूँ इसके बाद जो आता है वो है nokri.com की site ये भी बहुत जादा important है so people मैं आपके पास सारे के सारे practical चीज़े ला रहे हैं क्योंकि ये ही चीज़े हैं जो आपको job ready रखती है job prepare करवाती है कैसे कैसे सब कुछ करना है तो ये सारे चीज़े मैं पहले प्रिपेर करा दोंगी ताक कि आपके पास ये in hand सब कुछ रहे बाकी बाद में आप दिरे दिरे अपने skills develop करते रहें okay people nokri.com भी same है लिंक्डिन की तरह वहां पे भी आप हर एक चीज़ अपनी मेंशन करते है whether it is experience, schooling, personal information हर एक चीज़ आप नौक्री.com पे रखते हैं कैसे वहां पर apply करनी होती है jobs के लिए लिए people अगर आपकी बहुत इची profile होगी ना directly gmails आएंगे आपके पास directly आपको यह चीज़ बीची काऊगी कैसे analyze करना होते है कि कौन सी job सही है कौन सी fake है तो यह सारे चीज़े हम उन अलग अलग वीडियो में cover करने वाले है ओके पीपल तो यह हो गया दन मैं आपको teach करूंगी basic English क्योंकि basic English बहुत important है किसी भी interview को पार करने के लिए तो इसमें हम cover करने वाले है professionals communication skills कि किस टाइब से आपको उनसे बात करने है जिसे I don't know का अगर answer देना है तो किस करीके से बोलना है directly I don't know नहीं बोलना है आपको थोड़ा frame out करके बोलना है तो यह चीजें भी हम अलग-अलग वीडियो में करेंगे तो आपको अब बहतर help में लेंगी इन सब चीजों से नेक्स्ट इस personality development activities करने वाले है तो people हम देखते हैं कि हम लोग काफी जादा काफी जादा इसे लोग होते हैं जिनमें confidence कमी होती है इवन मैं भी जब छोटी थी मेरे भी confidence कमी थी थोड़े activities करके extra curricular activities करके मैंने अपने आपको बहार निकाला and now what I am आप मुझे देख सकते हो तो यह बहुत जादा important है आपको अपने आपको change करने के लिए थोड़ी extra curricular activities करने की भी need होती है सब कुछ यह नहीं होता कि सब कुछ theoretical, practical कर लो but yes, light में थोड़ा fun भी होना चाहिए तो fun के लिए हम ऐसी activities लाने वाले जिससे आपको खुद में बढ़िया लगेगा इतनी knowledgeable, इतनी बड़ी activities होंगी कि आपको मज़ा आएगा इस activities को follow कर आप even आने वाले time में खुद में change देखेंगे कि आप में कितना जाता change आया है तो यही change हमें लाना है यही हमारा motive है So then हम cover करेंगे top interview questions सारे जितने भी cross questions होते हैं tell me about yourself मतलब जितने भी HR के favorite questions होते हैं वो हम cover करने वाले So being a MBA in HR मैं आपको वो सारी tips share करूंगे कि कैसे आपको जवाब देने है अगर आपको नहीं दे आता है तो भी कैसे जवाब देना है तो हम हर एक चीज कवर करेंगे So people आप बिल्कुल ट्यून रहेगा तो मैंने आपको एक तरीके से overview share किया है कि क्या करने वाले है इससे भी ज़ादा चीजे हम cover करेंगे क्योंकि चीजे ना बढ़ती ही रहती है यह ऐसी चीज है क्योंकि change environment हर दिन होता है हर minute होता है तो जैसे भी new-new चीजे आएंगी मैं इसमें आड़ाउन करती रहूंगी अभी आपके लिए एक तरीके से overview मैंने maintain किया है बट येस resume and आपका linkedin profile नौकरी.com हर एक चीज बहुती बढ़िया तरीके से prepare करेंगे और आपको job ready कर देंगे ओके पीपल तो आज की जो वीडियो है यह आपके बारे में है कि आप क्या है आप क्या करेंगे and आप क्या करने वाले है ये चीजे बहुत जादा important होती है ओके पीपल तो आज की वीडियो यही पर end होती है and I hope पीपल आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो प्लीस टैनल को कर दीजे subscribe and अगर आप ऐसी ही वीडियो देली चाहते है जोब से रिलेटेड या फिर ऐसी स्केल देवलोप्मेंट से रिलेटेड आप सब्सक्राइब कर दीजे and bell icon भी दबा दीजे so that जैसे की वीडियो आउट हो सबसे पहले आपके पास notification आजाए and अब जल से उस जोब के लिए apply करता है या फिर उस skills को सीखे okay people thank you so much आप सबी लोग अपना ध्यान रखे